एक दुखद समाचार, क्योंकि सुबह हमने आपको एक खबर बताई थी कि जम्मू कश्मीर में पहला केस जो है Black Fungus का गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में आया। 40 वर्षीय ये पेशेंट था जो कि Black Fungus की वजह से उसकी मृत्यु हो गई। ये दुखद समाचार जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, क्योंकि ये पहला केस जो है आज ही, जो सुबह सबसे पहले Jammu Parivartan ने ही आपको ये खबर बताई थी, लेकिन अब उस पेशेंट की मृत्यु हो चुकी है। ये बहुत ही दुखद समाचार है। और लगातार अगर जम्मू प्रोविंस की बात की जाए तो लगातार जम्मू प्रोविंस में मौत का आंकड़ा कोरोना वायरस की वजह से बढ़ता जा रहा है। रिकवरी रेट हमारा अच्छा है और जो नए नए केसेस आ रहे हैं उनमें भी भारी गिरावट आई है। पहले 10% था, अब 7% हो चुका है जो नए केसेस आ रहे हैं। अब जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश की बात की जाए तो जितने केसेस इस वक्त जम्मू कश्मीर में आ रहे हैं उससे ज़्यादा रिकवरीज हो रही हैं। पूरे हिंदुस्तान में भी आज 2.5 लाख से लगभग जो है केसेस आए, लेकिन 3.75 लाख के आसपास जो है रिकवरीज हुई। कोरोना का ग्राफ दिन प्रतिदिन अब कम होते जा रहा है। और अब जम्मू की अगर हम बात करें, जम्मू कश्मीर की, तो सोर्सेज के हवाले ये भी खबर आ रही है कि लॉकडाउन को एक्सटेंड किया जा सकता है 31 मई तक, यानी कि एक हफ्ते के लिए ओवर एक्सटेंड किया जा सकता है। लेकिन जब नया महीना आएगा, यानी कि जून महीना आएगा, तो होता है कि नॉन एसेंशियल की सर्विसेज में जो भी दुकान आती हैं, दुकानें आती हैं, शॉप्स आती हैं, उनको जो है कुछ समय के लिए अनुमति दी जाए दुकानों को खोलने के लिए। एक अच्छा समय जो है वो आने वाला है, लेकिन दुखद समय, दुखद समाचार तो ये है, 40 वर्षीय Black Fungus पेशेंट जो है उनकी जो है मृत्यु हो चुकी है। ये बहुत ही दुखद समाचार, दुख का समय इस वक्त जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश के लिए, क्योंकि Black Fungus की बात की जाए तो भारत के विभिन्न राज्यों में ये फंग जो Black Fungus केसेस हैं वो सामने आ रहे हैं। अब पहला केस जो है जम्मू में सामने आया और उस पेशेंट की जो है मृत्यु हो चुकी है। आप अपने घरों पर रहिए, स्वस्थ रहिए, अपने परिवार के साथ रहिए और जब तक इमरजेंसी ना हो तब तक आप अपने घर पर रहिए और साथ ही साथ प्रिकॉशन के साथ ही घर से बाहर निकलिए। और जब भी घर से बाहर निकल के आप घर में दोबारा आएँ तो प्रॉपर सैनिटाइज़ करके और प्रॉपर प्रिकॉशन के साथ ही जो है आप घर से बाहर निकले। हम तो आपको यही कहेंगे कि इस चेन को ब्रेक के लिए दीजिए, क्योंकि अब गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज ने जो है कुछ पोस्टें भी जो है निकाली हैं, क्योंकि 500 बेड वाला जो अस्पताल जो है टेम्परेरी कोविड हॉस्पिटल, उसके लिए जो है कुछ पोस्टें निकाली हैं, एमओ के लिए भी पोस्टें निकाली हैं। तो आप गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज जम्मू की वेबसाइट पर जाकर आप पूरी नोटिफिकेशन जो है पढ़ सकते हैं और अप्लाई भी कर सकते हैं। और 24 मई को इसके जो इंटरव्यू हैं, walk in walk in interview वो भी होंगे। तो आप नोटिफिकेशन पर जाइए और गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज की ऑफिशियली वेबसाइट पर जाइए और पूरी जानकारी लीजिए। आपको क्या लगता है ये खबर देखकर? आप अपनी राय ज़रूर कमेंट बॉक्स में रखिएगा। तो हम जम्मू कश्मीर की बड़ी खबरें लेकर मैं आपके सामने फिर से हाजिर हूँ। आप लोग देखते रहिए Jammu Parivartan. नमस्कार।